नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Civil Dimensions चैनल पर। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल subscribe नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों, आज का टॉपिक है हमारा paint और wallpaper में क्या डिफरेंस है। चलिए आज डिफरेंशिएट करते हैं कि wallpaper बढ़िया है या paint कराना। शुरू करते हैं। सबसे पहले प्रिपरेशन से। paint और wallpaper से पहले क्या प्रिपरेशन कराना चाहिए और किस तरीके से कराना चाहिए। paint या wallpaper कराने से पहले आपको ध्यान रखना है कि आपको वॉल को अच्छे से स्मूथ करना है। वो होगा दो से तीन कोट पुट्टी लगाने पे। आप दो से तीन कोट पुट्टी कराइए और उसको अच्छे से सैंडिंग कराइए ताकि वो स्मूथ फिनिश दे सके। और जब आपका पुट्टी हो जाए उसके बाद आप प्राइमर का यूज़ कीजिए। आप वाटर बेस या फिर ऑयल बेस प्राइमर कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। उससे क्या होगा कि अगर आप wallpaper चिपकाएंगे तो wallpaper का जो ग्लू है वो अच्छे से प्राइमर के साथ स्टिक हो जाएगा और wallpaper के और प्राइमर के बीच में जो अच्छी बाउंडेशन दीवार के बीच में बनाएगा और वो फ्यूचर में पील ऑफ भी नहीं होगा इजीली। और इसी तरीके से paint के केस में भी है। paint पे जब आप प्राइमर कराएंगे पहले से वॉल पे, जब आप paint करेंगे तो वो दो या तीन कोट में paint कवर कर लेगा और आपको एक स्मूथ और अच्छी फिनिश देगा। चलिए अब बात कर लेते हैं कि paint और wallpaper आप कहाँ कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। paint का प्रयोग आप इंटीरियर एक्सटीरियर कहीं भी कर सकते हैं। रूम्स, लॉबीज़, बाथरूम्स, किचन, सभी जगह आप paint का उपयोग कर सकते हैं। ये आपको एक अच्छी स्मूथ फिनिश देगा। अब बात कर लेते हैं wallpaper की। wallpaper आप इंटीरियर में यूज़ कर सकते हैं, एक्सटीरियर में बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर सकते। इंटीरियर में भी यूज़ करने के लिए आपको कुछ बातें ध्यान रखनी है, जैसे कि किसी दीवार में सीलन तो नहीं है, डैम्पनेस तो नहीं है, सीपेज तो नहीं है पानी की। अगर ऐसी कोई भी जगह है जैसे बाथरूम्स हो गए, किचन हो गए या कोई वॉल हो गई जो बाथरूम के टच में है, तो उस जगह आप wallpaper का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि कुछ दिनों बाद ये जल्दी ख़राब हो जाएगा और पील ऑफ होने लग जाएगा, यानी निकलने लग जाएगा पपड़ी बन के, जिससे कि वो वॉल बिल्कुल भी ख़राब लगेगी, आपको बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी देखने में। चलिए अब यह देख लेते हैं कि wallpaper और paint में क्या क्या वैरायटी और ऑप्शंस अवेलेबल है मार्केट में। wallpaper की बात करें तो wallpaper की खूब सारी वैरायटी मार्केट में आज की डेट में अवेलेबल है। यह अलग अलग प्रिंट्स में अवेलेबल है, टू डी और थ्री डी दोनों ही तरह के प्रिंट मार्केट में अवेलेबल है। आप कोई भी प्रिंट अपने घर के लिए चूज़ करके अपनी वॉल को अच्छा बना सकते हैं। इवन अगर आपको कोई वैरायटी पसंद नहीं आ रही है तो आप इसको कस्टमाइज प्रिंट भी करा सकते हैं। आप इंटरनेट से इमेज निकाल के, कोई भी पैटर्न निकाल के आप किसी भी मीडिया पे प्रिंट करा सकते हैं। अगर हम बेस की बात करें तो ये अलग अलग बेस में अवेलेबल है मार्केट में, जैसे कि vinyl, paper base, PVC base, textile और नॉन वोवन क्लॉथ। paint की वैरायटीज़ की अगर बात करें तो paint भी अलग अलग वैरायटीज़ में अवेलेबल है और कलर ऑप्शन में अवेलेबल है। यह लगभग सभी कलर ऑप्शन में अवेलेबल है। कोई भी आप कलर चूज़ करके paint बनवा सकते हैं और अपने घर में करवा सकते हैं। और वैरायटीज़ की कुछ बात करें तो यह है distemper, emulsion, premium emulsion, royal emulsion, texture paint और आजकल स्टेंसिल भी लोग यूज़ कर रहे हैं paint में। लेकिन अगर हम कंपटीशन की बात करें paint और wallpaper में, तो paint में ज़्यादा ऑप्शन अवेलेबल नहीं है, जबकि wallpaper में कस्टमाइज ऑप्शन भी अवेलेबल है और कलर ऑप्शन भी।
यहाँ एक चीज़ है, टेक्सचर और स्टेंसिल का यूज़, जो wallpaper को टक्कर दे सकता है। इसमें भी हम लिमिटेड ऑफ़ टेक्सचर या डिज़ाइन देखने को ही मिलते हैं। स्टेंसिल एक डिज़ाइन है जो मेटल या पीवीसी शीट पर कटआउट कर बनाया जाता है। अगर आप क्रिएटिव हैं, अच्छे स्टेंसिल डिज़ाइन बना सकते हैं तो आप भी खुद से स्टेंसिल डिज़ाइन बना के अपने घर की वॉल को और खूबसूरत बना सकते हैं और एक अच्छा डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं ड्यूरेबिलिटी और लाइफ की, कि अगर आप घर में wallpaper या paint कराते हैं तो कितने साल तक चलेगा। wallpaper की बात करें तो wallpaper अगर आपने प्रॉपर बेस बना के कराया है और वह सीलन या किसी भी मॉइस्चर से बचा हुआ है तो ये लगभग सात से आठ साल निकाल देता है। इसी तरीके से paint की बात करें तो paint अगर आपने अच्छे से बेस बना के कराया है और वो सीलन या किसी मॉइस्चर से बचा हुआ है तो कम से कम पाँच से छः साल ईजीली निकाल देता है। paint और wallpaper की लाइफ इस बात पे भी डिपेंड करती है कि आप किस तरीके से उसका यूज़ कर रहे हैं। अगर हम wallpaper और paint की बात करें तो कुछ क्वालिटी इसमें वॉशेबल भी आती है, जैसे कि विनाइल wallpaper वॉशेबल होता है, जिसको आप कपड़े से, साफ़ कपड़े से और पानी के साथ उसको साफ़ कर सकते हैं। पर इसमें विशेष बात ये ध्यान रखनी है कि कपड़ा और पानी जो है वो बिल्कुल साफ़ हो, नहीं तो वो wallpaper को और भी गंदा कर देगा। इसी तरीके से paint में भी है, paint भी वॉशेबल क्वालिटी का आता है, जैसे कि रॉयल इमल्शन जो है वो वॉशेबल क्वालिटी में आता है। इसको आप साफ़ कपड़े से और साफ़ पानी से अच्छी तरह मोपिंग करके इसको साफ़ कर सकते हैं। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि ज़्यादा उसको पानी से नहीं गीला करना है, wallpaper को, जॉइंट को पानी से बचाना है, नहीं तो वो पील ऑफ हो जाएगा और ये इजीली निकल जाएगा पानी पाते ही, जैसे ही उसका ग्लू ख़राब हो जाएगा और वो निकलना चालू हो जाएगा। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। अब हम बात कर लेते हैं टाइम एंड कन्वीनियंस की। wallpaper और paint करवाने में कितना समय लग जाएगा। तो इसमें पहले wallpaper की बात करें तो wallpaper paint के मुकाबले बहुत ही कम समय लेता है, क्योंकि अगर आप सपोज़ एक एग्जांपल लीजिए, अगर आपने बेस रेडी किया हुआ है तो wallpaper लगाने के लिए एक बंदा जो कि मार्केट से आएगा, जिसे आप बुलाएंगे wallpaper लगाने के लिए, वो दो से तीन घंटे में wallpaper लगा के चला जाएगा और तुरंत ही बाद आप उस दीवार को यूज़ कर सकते हैं। जबकि paint की केस में, paint की केस में पेंटर आएगा, उसको सैंडिंग करेगा, उसके रिपेयर भरेगा और उस पर दो तीन कोट मारेगा paint के, फिर आफ्टर सम टाइम तो तीन चार घंटे के बाद दो तीन कोट मारेगा, तब जाके वो रेडी हो पाएगा, तब भी आप उसको यूज़ नहीं कर पाएंगे नेक्स्ट डे तक। अब हम बात कर लेते हैं कॉस्ट एंड मनी की, कितना पैसा खर्च होगा। wallpaper की बात करें तो wallpaper लगभग मार्केट में जो अवेलेबल है वो पच्चीस रुपये से लेके चालीस, पैंतालीस, पचास रुपये तक भी जाता है। और paint की बात करें तो paint भी अगर एक अच्छी क्वालिटी का paint आप करा रहे हैं, डिस्टेम्पर को अगर हम छोड़ दें तो, क्योंकि डिस्टेम्पर जो है बहुत ही सस्ते रेटों में हो जाता है, वो दस, बारह या पंद्रह रुपये के बीच में आपका हो जाता है। अगर एक अच्छी क्वालिटी का आप paint करा रहे हैं, जैसे कि रॉयल paint करा रहे हैं, तो लगभग रॉयल भी पच्चीस से तीस या पैंतीस रुपये में होता है। टेक्सचर paint भी लगभग यही चालीस रुपये या पैंतालीस रुपये के आसपास के लपेटे में जाता है। पर इसमें एक क्या है कि यहाँ पे जो है एक wallpaper एक अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि wallpaper में आपको ज़्यादा से ज़्यादा टेक्सचर मिलता है, एक अच्छा ग्रेस देखने को मिलता है paint के मुकाबले। तो मेरा ओपिनियन ये रहेगा कि आप अगर अगर देख रहे हैं कि किसी एक वॉल में अगर आप wallpaper यूज़ करना चाह रहे हैं और बाकी के तीन वॉल अगर paint करना चाह रहे हैं तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। wallpaper एक बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। अब हम बात कर लेते हैं रीडूइंग रिपेयर मेंटेनेंस की, कि paint का मेंटेनेंस और wallpaper की मेंटेनेंस में क्या अंतर आता है, कैसे किया जाता है और कौन सी इजी है और कौन सी मुश्किल है। तो पहले हम paint की बात कर लेते हैं। तो paint अगर आपके घर में पहले से हो रखा है, आपको दोबारा paint कराना है तो पेंटर आएगा आपके यहाँ, सैंडिंग करेगा उसको और पुट्टी से रिपेयर वगैरह भरेगा और दो तीन कोट paint करेगा। तो इस तरीके से ये प्रोसेस कम से कम चार से पाँच दिन तक ले सकता है, डिपेंड अपॉन द एरिया. और अगर हम wallpaper की बात करें तो wallpaper अगर आपके घर में लगाना है तो यह इजीली एक दिन के अंदर अंदर भी लग सकता है और आप उस अगले ही दिन से यूज़ करने लग जाते हैं अपने एरिया को। अगर हम रीडूइंग की बात करें, सपोज़ आपके यहाँ पहले से wallpaper लगा हुआ था और उस wallpaper को निकाल के अब दोबारा से लगाना है, तो यह थोड़ा सा टफ टास्क हो सकता है क्योंकि उस wallpaper को निकालने में बहुत आपको टाइम लगेगा, जिससे कि आपकी वॉल भी ख़राब हो जाएगी और दोबारा से आपको बेस बनाना पड़ेगा, तभी आप उसको wallpaper या paint दोबारा से करा सकते हैं। तो होप ये आप समझ गए होंगे कि लगभग दोनों में कुछ खास अंतर नहीं है। कम से कम आपको दो से तीन दिन का टाइम दोनों में ही देना पड़ेगा। और अगर एक बात बताऊं मैं आपको, अगर आप अपने घर में paint या wallpaper लगाने की सोच रहे हैं तो दोनों ही बहुत अच्छे ऑप्शन हैं। आप इसको कॉम्बिनेशन में लगा सकते हैं। सपोज़ चार दीवार हैं तो एक एक wallpaper कर सकते हैं, दूसरी दीवार को नॉर्मल paint करा सकते हैं। इससे कॉस्टिंग में भी बचत आएगी आपको और घर भी अच्छा लगेगा। तो होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मैक्सिमम पोर्शन मैंने इसमें कवर कर कवर कर लिए हैं। अगर आपको कोई और क्वेश्चन है इसके अलावा तो आप प्लीज़ पूछिए, Comment कीजिए। दोस्तों आशा करता हूँ यह इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी और आगे भी इस तरह की वीडियो हम अपने चैनल पर डालते रहेंगे। So please do subscribe, like, comment and thanks for watching.